हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम Sultan. आज आपको नेचुरल Pearls के बारे में बताऊंगा। जब ऑयस्टर खाने के लिए यूं मुंह खोलता, जब पानी के साथ कुछ धातु या फॉरेन बॉडी कहलाता, वो अंदर जाके स्नेल के शरीर में चुभ जाता। चुभने पर उसको स्नेल को पेन क्रिएट होता। वो पेन को रिड्यूस करने के लिए या कम करने के लिए जो ऑयस्टर बना वही केमिकल कॉम्पोजिशन से उसके गोल layer by layer layer by layer form करता। ये फॉर्मेशन कब तक होता बोले तो ये स्नेल जब तक जिंदा रहता जब तक इसका फॉर्मेशन चलते ही रहता। ये जो ऑयस्टर बना ये calcium carbonate plus aragonite chemical composition से बना है। आपको माेति भी वही केमिकल कंपोजिशन से अंदर बनेंगे। ये नेचुरल Pearl किसको बोलते बोले तो जो फॉरेन बॉडी अंदर आके छुप गई स्नेल को, वो नेचुरली अंदर जाके छुपना, इसमें ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट नहीं रहना। ये पूरे प्रक्रिया को नेचुरल फॉर्मेशन कहलाता। इस तरह से बने सो माेति को ही नेचुरल Pearl कहलाता। नेचुरल Pearl का आइडेंटिफिकेशन आपको इस प्रकार से माेति के अंदर सेंटर से लेके आउटसाइड तक layer by layer layer by layer formation रहता और अंदर का सीड का साइज बहुत छोटा रहता और नेकर का साइज बड़ा रहता। इस प्रकार से बने सो इसको ही नेचुरल Pearl कहलाता। या इसको पहचानने के लिए आप एक्सरे करा सकते और होल के अंदर आप देखने पर layer by layer layer by layer दिखना, इस प्रकार से दिखने पर ही अपन उसको नेचुरल Pearl कहलाता। इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। ये वीडियो आपको 4c Gem Testing Lab और gemmological institute हैदराबाद की तरफ से रिलीज़ किया गया।